One nation one election क्या है? देश में एक साथ चुनाव कराने का रोड मैप तैयार करने के लिए सरकार द्वारा गठित उच्च स्तरीय समिति ने 14 मार्च को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को अपनी रिपोर्ट सौंप दी। आठ खंडों वाली यह रिपोर्ट अठारह हज़ार पेज की है। कमेटी ने पैनल गठन होने के एक सौ इक्यानवे दिनों बाद से हितधारकों, विशेषज्ञों के साथ व्यापक परामर्श के बाद रिपोर्ट सौंपी है। यह कंसेप्ट पूरे देश में एक साथ चुनाव कराने को लेकर है। प्रस्ताव यह है कि लोकसभा और सभी राज्यों के विधानसभाओं के चुनाव एक साथ कराए जाएं। पीटीआई के अनुसार कोविंद पैनल के अनुसार पहले चरण में लोकसभा और राज्यसभा, राज्य विधानसभा चुनाव एक साथ कराए जा सकते हैं। उसके बाद दूसरे चरण में सौ दिनों के भीतर स्थानीय निकाय चुनाव कराए जा सकते हैं। पैनल ने सुझाव दिया है कि त्रिंकु सदन अविश्वास प्रस्ताव की स्थिति में शेष पाँच साल के कार्यकाल के लिए नए सिरे से चुनाव कराए जा सकते हैं। पहले एक साथ चुनावों के लिए सभी राज्य विधानसभाओं का कार्यकाल अगले लोकसभा चुनावों तक समाप्त होने वाली अवधि के लिए हो सकता है। चुनाव आयोग लोकसभा, विधानसभा, स्थानीय निकाय चुनाव के लिए राज्य चुनाव अधिकारियों के परामर्श से एक मतदाता सूची, मतदाता पहचान पत्र तैयार करेगा। कोविड पैनल ने एक साथ चुनाव कराने के लिए उपकरणों, मैन पावर और सुरक्षा बलों की अग्रिम योजना की सिफारिश की है। केंद्रीय कानून मंत्रालय ने लोकसभा, राज्य विधानसभाओं, नगर पालिकाओं और पंचायतों के एक साथ चुनाव कराने के लिए सिफारिश करने के लिए सितंबर 2023 में समिति नियुक्त की थी। समिति में कोविंद के अलावा गृह मंत्री अमित शाह, राज्यसभा में विपक्ष के पूर्व नेता गुलाम नबी आजाद और वित्त आयोग के पूर्व अध्यक्ष एन Tksingh, लोकसभा के पूर्व महासचिव सुभाष सी कश्यप और वरिष्ठ वकील हरीश साल्वे और चीफ विजिलेंस कमिश्नर संजय कोठारी शामिल हैं। इस समिति में लोकसभा में कांग्रेस के नेता अधीर रंजन चौधरी को भी शामिल किया गया था, लेकिन उन्होंने यह कहते हुए इसका हिस्सा बनने से इनकार कर दिया था कि यह एक दिखावा था। उन्होंने कहा कि संदर्भ की शर्तें इस तरह से तैयार की गई थी कि निष्कर्ष की गारंटी हो। Thank you friend, अच्छा लगता है लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कर, साथ में बेल आइकन बटन दबाना नहीं भूलें।